Good morning students, today we are going to read lesson number 7, safety and first aid. Safety means होती है सुरक्षा and first aid means होता है प्राथमिक चिकित्सा. यानि कि जो घायल वैक्टी को सबसे पहले साहेता दी जाती है उसको प्राथमिक चिकित्सा कहा जाता है, यानि कि first aid. Okay, now let's start. Accidents and injuries happen when we are careless. ठीके, दुरगटना और चोट कब लगती है जब हम लापरवाह होते हैं. ठीके, लापरवाही के कारण क्या होती है, चोट लगती है और दुरगटनाए होती है. We should follow safety rules to avoid these accidents. ठीके, हमें सुरक्षा के कुछ नियम अपनाने चाहिए, ठीके, ताकि दुरगटना ना घटे. Now let's start. Safety rules कौन कौन से हैं? ठीके, safety rules, safety on road. ठीके, road पे कैसी safety rule होने चाहिए? सुरक्षा के नियम कैसे होने चाहिए? Always walk on the footpath. हमें कहां चलना चाहिए? हमेशा footpath पे चलना चाहिए. Walk at the extreme, left hand side of that road, which is without a footpath. जो road, ठीके, हमें कहां चलना चाहिए? हमेशा left hand side पे चलना चाहिए road के. यदि जहां पर footpath ना हो, ठीके? तो हमें हमेशा left hand side पे ही चलना चाहिए. now next हमारा आते हैं always follow traffic signal हमें हमेशा traffic के नियमों का पालन करना चाहिए look at the picture बिटा आप लोग picture देखिए picture से भी आप समझ सकते हैं be in a queue when getting in or out of a bus or a train हमें हमेशा कैसे होना चाहिए यदि हमें bus में चर्णना हो या उतरना हो या train या bus में हमें हमेशा line में ही लगके जाना चाहिए now next हमारा आता है wear seat belt when seated in a moving car यदि कोई car चल रही हो चलती भी car में हमेशा क्या पहननी चाहिए seat belt पहननी चाहिए हमें देखिए picture को देखिए picture में भी दिखाया गया है what is wrong और what is right ठीके क्या चीज़ सही है और क्या चीज़ गलत है okay now next आता है do not run on the road हमें क्या नहीं करना चाहिए हमें road पे भागना नहीं चाहिए okay cross the road only at zebra crossing subway और foot over bridge हमें हमेशा कहां पे road cross करनी चाहिए zebra crossing पे subway पे ठीके subway यानि कि जो underground हमारा crossing का बनाया जाता है foot over bridge और जो ठीके जो road के उपर जो bridge बनाया जाता है उसके द्वारा हमें हमेशा road cross करना चाहिए now next आता है do not pull your head put your head and hands out from a moving vehicle ठीके हमें क्या नहीं कहना चाहिए अपने हाथ और सर को बाहर नहीं निकालना चाहिए ठीके चलती हुई वाहन से ओके it is a fact हम देख लेते हैं ठीके the world's first manually operated gas lit traffic light was put up in London in 1868 जो दुनिया के सबसे पहली manually रूप से जो संचाली gas से चलने वाली जो traffic light थी वो कब बनाई गई वो 1868 में London में लगाई गई थी ठीके traffic light जो सबसे पहले लगाई गई थी ठीके think हम इसको देख लेते हैं what do you think would happen if people did not obey traffic signal signals ठीके आपको क्या लगता है कि क्या होगा अगर लोग traffic signal का पालन नहीं करेंगे ओके नव नेक्स हमारा आ जते है safety at home अब हमें घर में कैसे सुरक्षा करनी चाहिए do not leave your toys bags and books laying on the floor you may trip over them and judge yourself यहाँ पे बोला गया है अपने toys, bag और books को अना floor पे नहीं फैलाना चाहिए ठीके आप उस पे चड़के आपको चोट लग सकती है आप अपने आपको ही ठीके चोट पहुचा सकते हो next आप जते है do not take any medicine on your own हमें अपने आप ही कोई medicine यानि दवाई नहीं लेनी चाहिए medicines take without a doctor's advice can make you sick ठीके यदि हम कोई बिना doctor के advice के कोई दवा ले लेते हैं तो हम बिमार पढ़ सकते हैं next आप जते है do not go near the gas stove और play with math stick ठीके हमें gas के पास नहीं जाना चाहिए gas stove के पास नहीं जाना चाहिए और नहीं उसके पास हमें खेलना चाहिए use sharp objects like knife and seizure only in the presence of an adult ठीके हमें क्या करना चाहिए यदि हम कोई sharp चीज का use कर रहे हैं जैसे की चाकू का या कैची का तो हमें किसकी प्रेजंस में करनी चाहिए हमें बडो की ठीके उपस्तिती में ही उसका use करना चाहिए now next आज आते do not hide in the cupboards ठीके never cover your face with polythene bag you may get suffocated ठीके हमें कभी भी ठीके अलमारी में नहीं छुपना चाहिए और नहीं अपना face polythene bag से कभी cover करना चाहिए आपका दम घुट सकता है never touch any electrical appliance with wet hands you may get an electric shock ठीके आपको कभी भी बिजली के जो उपकरण है उनको कभी भी गीले हाथ से नहीं छुना चाहिए ठीके आपको electric shock लग सकता है do not play on terrace हमें कभी भी terrace पे नहीं खेलना चाहिए okay students now we will continue in next video